उमीद है कि सबका हिश्टिय का पेपर बहुत अच्छा गया होगा चलो आज हम लोग जोगराफिक के कुछ कोशन देखेंगे जो जोगराफिकल रिजन्स होते हैं ठीक है उसकी कॉंसेट को अच्छे से समझने के कोशिश करेंगे कभी एक्जाम ये कोशन आ जाते हैं तो आप अपने खुश से आउन से आसानी से लिख सकते हो ठीक है चलो श्टार्ट करते हैं पहले कोशन से अगर आप चैनल पर नहीं है तो मैं यहीं बोलूँगा टेलीग्राम चैनल को जॉइन करिए वहां पे प्रिविये से जो कोशन है उसका पेडियेप मैं अपलोड कर दूँग ठीक है तो वह कोशन जो रहेगा सौल्उट के साथ रहेगा चलिए कोशन आपका डिसेंबर 2020 में आया हुआ कोशन है तो चलो देख लेते हैं कैसे करना है इसको सफड़ अल्वेज अकर इन ब्राजल हमेशा जो आपका इस नो फॉल ब्राजिल में नहीं होता क्यों नहीं होत प्रोपीकल एक बार आप दोह रादो बिल्कुल जबान बे वड़ाना चाहिए ट्रोपिकल कंट्री सेकंड बॉइंट सी किस ब्राजिल है great डिटीटी टीटेनल एक्सेंट इसके वास्ट क्या है लेटीटीटीटीट गोलडना जो है climate का changing इसको experience करना पड़ता है it is very hot as well as cold in Brazil इसलिए ब्राजल में कभी कभी hot भी होता है और cold भी होता है दोनों ही होती है तो हम को क्या समझ में है पहला समझ में है पहला point कि Brazil जो है झो है ट्रॉपिकल कंट्री है और काफी latitudinal क्या हो गया यहां काफी फैला हुए एक्स्टेंट है जिसके वजह से यहां का क्लाइमेट लगातार चेंज होते रहता है इसलिए कभी कोल्ड होता है कभी होट होता है जिसे इंडिया में इंडिया में तो बारिश भी होते रहता है तो इसी ब्राजिल में भी बारिश होते रहते हैं यहां के लिए सूटीबल बिल्कुल भी नहीं है क्लियर हो गया मेरे ख्याल सबको समझ में आगया होगा आगे बढ़ते हैं इस लिए स्नौफॉल वहां पर अकर नहीं होता है तो सारे पॉइंट्स मैंने करके बता दिया पहले में क्या था ट्रॉपिकल कंट्री दूसरे में क्या था अगला कोशन दियरा फ्यूवर नेच्वरल अना पॉर्स ऑन दे इस्ट्रन कॉश्ट आप इंडिया बहुत फ्यू जो नेच्रल पोर्स जो है इंडिया के अंदर है यह कोशन जो दो बर पूच्छ का है मार्च दो जरूनीस दिसम्बर 2020 में पूचा होगा कोशन है चले इसक इस फर्ट इसन कर्स ऑफ इंडिया बॉडर्डरस की बन गाल स्टम की बाद करेंगे आरी पंगोल के रिया रिया है बेंगाल हो गया अर वहां पर देश का जो लाका है उड्रहतर पर पंधिशित and has form a result of depositional work of rivers due to gentle slope of land slope of land के वेज़े से क्या होगा कि रिवर जो फ्लो करता है लोवर वेलोसिटी लिवर जो रिवर का फ्लो होता है काफी स्लू होता है है न एंड डिपोजिट दस सेडिमेंट्स एड़ कोष्ट और इसकी वज़े सेडिमेंट्स कहा होते है कोष्ट के उपर डिपोजिट होते जमाओ अब चोटे चोटे पार्ट यह यह इसा कोछ रहेगा इस तरीके से पाट बना रहता है ठीक है के इस तरीके से पाड़ बना रहेगा एन मैं कोश्ट सेलो और इसकी वज़े से कोश्ट जो होता है सेलो होता काफी थोड़ा सो उठी जाता है गहरा नहीं होता नेशनल पोर्ट सकेन ओनले डिवलप विर देर इस डीप सी एंड इंटेंड कोश्ट लाइं ठीक है और नेशनल पॉर्ट वहीं बनते हैं जहां पे सी काफी गहरा होता है यह बात आपको याद रखना है क्लियर चलो आगे बढ़ते हैं अगले कोश्ट की तरफ आई इवर्गृन फोरस्ट फोर्स्ट आरव यह वहीं फोर्स्ट पर उर्यड घेँंट से रज्ट hablar यागीर बानि मोनुझ ऑच्यूंट लार्च अमलट फोर्वर्शसे एं ब्राजिल दृल कर पबhelpकate बहुत ज्यादा वहां पर क्या होगा लएगा टीक हैं तो यह बात आपको समझ में आ गिया होगा डिज रिडियूस दकार व्डाइख लेवल लेवल्मनेंट जाता है clear हो गया आगे बढ़ते हैं in Brazil majority of population is found in the eastern coastal areas Brazil मे इस्ट न्कॉश्टिल एरियास क्या बोला है Majority population किया कहां पाया जाता है Eastern coastal areas में majority population पाया तो यह भी March December 2020 का question पूछा गया था तरह स्फेटन खूशव ब्राजील है इस फर्टाइश of coffee क्या बोल रहां, amber इस्ट्रन कोशेल एड़िया जो है, वह काफी fertile है, जरकेज है, और most sweetable है किसके लिए cultivation of coffee, coffee की cultivation के लिए काफी, क्या है, sweetable है, तो दो पहला point है, इसको चाहен तो पहला point है, इसके चाहएं तो दो point क्या है, पहला point क्या है, वह coastal area क्या है, काफी fertile है, और dossable किसके लिए कल्टिवेशन ऑफ कॉफी के लिए सेकंड पॉइंट इस रिजन इस बीचिन नियु अ मिनरल्स और यह रिजन क्या है minerals के लिए reach है काफी minerals पाय जाता है और क्या power regular power supply भी है वहाँ पर जायर सी बात है regular power supply रहेगा पानी वगरा का भी इंतजाम किया जा सकता है there is also excellent transport facility a transport facility भी है जायर जी बात अगर transport facility होगा तो किसान वगरा जो होते अपने फसल वगरा को शहर में ले जाके बेश सकते हैं there is a hot and humid climate और climate कैसा होँआ का hot भी है humid भी है जैसे मुंबई के climate hot or humid है regular water supply and fertile soil for cultivation in this region तो इसके वज़े से काफी फायदा मिलता है ठीक है due to all about reasons majority of population is found in eastern coastal areas of Brazil अब इसी वज़े से जो coastal areas में क्या होता है ज्यादे ज्यादा population पाया जाता है इस question लिया में ठीक है समझ में आ गया तो क्या-क्या अगला region ता पहला अपने को समझ में आ गया कि भाई वहां का fertile soil है अब उसकी वज़े से कॉफी की cultivation में आसानी होती है second point समझ में आए कि वहां पर पावर सप्लाई जो है regular है और क्या है excellent transport facility भी है तीसरा point क्या समझ में आए कि वहां का जो मौसम है क्लाइमेट जो है कैसा है humid है hot है जो suitable है फोर रहने के लिए काफी suitable है ठीक है यह चीज़े अपने को समझ में आगे इसके बेस पर हम लोग बोल सकते अगला region देके आप पूरा का पूरा कोशन निख सकते हो मेरे ख्याद सबको समझ में आगे और पहले वाले में हैं तो देखे आपने क्या है ज्यादा फॉरेस्ट की वजय से क्या होता है oxygen रिलिज ज्यादा होता है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं टेरिते जामनमीं ब्राजिल ब्राजल में जो ही rok एकोनावी कैसे मिक्ष्ट हैं और इंडिया के अंदर यसे लाइक के रेल वे अन्डिया इंडिया यह हो गया यह सब मैंने किया ऎ्ट ए कुछ था हो घ्यारइन इंड़िया। इस अ लृटिए इंडिया गॉर्मन्ह diciendo एक सुनाद गोथा आधी और को था है रेलभ रेलेही हूआ हिए एलेक्रि Vishy अटिक्र Sungldi गया फिर तीसरा पॉइंट इन ब्राजिल एस इंडिया दसेक्टर्स लाइग बैंकिंग एर्वेस हेल्ट एजूकेशन टेली कम्मुनिकेशन हना इस आर और एंड मैनेज़ बाइब प्राइब एस पॉइंट में क्या हो गया आपको ऐसे सेक्टर का नाम बताना है जो गौर्म थो का फोन इस्ता हो गया delicosa है कौन सा है तो इसी तरह बाद करता हूँ अपका बे इस नेल तो ये क्या हो गया यह गवंनेट वाला हो गया ठीक है तो यहापको समझ में आ गया है हेल्थ Sophie ठल कई अवाूर。 होता है आपके एरिया कोशन कोशन कर चार जो दिया है या औन e too एक absolutes to कि लिए कर डृत को पर रिलाई करते हैं। चल रिजन देख लेते हैं। सी रूट्स या के waterways और चीपेस्ट मोड आफ ट्रांस्पोर्ट जो ये रास्ता सबसे चीपेस्ट रास्ता है किसके लिए ट्रांस्पोर्ड के लिए waterways are heavily are highly suitable for bulk transportation बलक transportation यानि बहुत ज़ादा transportation करना है तो ये बहुत बहतर तरीका है waterways क्योंकि आप देखें होगे कि कई-कई container भरे जाते ship के अंदर हाना एक दो नहीं और ship कितने बड़े-बड़े होते ही ये भी देखें होंगे आपने हाना 500 मीटर एक किलो मीटर तक चले जाते कुछ कुछ शिप तो ठीक है international trade goods are imported and exported on large scale large scale पर क्या होता है international level पर goods are import किया जाता है export भी किया जाता है फिर आखरी पॉइंट किया थे बास सी रूट्स country can import and export goods with minimum cost सी रूट्स के क्या जरी क्या हो सकता है कोई भी country import export कर सकती है minimum cost पर खर्चा बहुत कम लगेगा minimum cost पर कर सकती है therefore we rely on the sea routes for international trade इसलिए हम लोग इसको पर rely करते हैं तो यह कुछ points था कुछ reasons थे जो मैंने समझानी के कोशिश किया अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूले और अपने दोस्तों के साथ भी share करें मिलते हैं next video